हेलो दोस्तों, हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं, मोस्ट welcome करते हैं। दोस्तों, हमारी जो सीरीज चल रही है वो है तैयारी सरकारी नौकरी की। DSSSB TGT के जो librarian की वैकेंसी आई हुई है 104, उसकी तैयारी हम आपको करवा रहे हैं, जिसके MCQ क्वेश्चन की 1000 प्लस की सीरीज जो है हमने शुरू कर रखी है। उस पार्ट में सेट 2 की बात हम करने जा रहे हैं। सेट 1 हमारा हो चुका था। इसी दूसरी क्लास मतलब सेट 2 में हमने पहली क्लास में 1 टू 25 नंबर क्वेश्चन कर लिए थे। इस क्लास में कोशिश करेंगे कि 26 से 50 क्वेश्चन हम सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो हम क्वेश्चन को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन था जो हमारा होमवर्क था, जो लास्ट क्लास का होमवर्क था। जो भी बच्चे लगातार जुड़े हुए हैं, है ना, जो बच्चे वीडियोस को बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, ठीक है, और जिनको पता है कि ये हमारा जो है पिछली क्लास का होमवर्क था, तो उनको मैं बता दूं कि इसका आंसर आपको लगाना था 1800 टू 1899। Time schedule in C C M denotes what? M किसको इंगित करता है? तो 1800 से 1999 को, 1899 को इंगित करता है। ठीक है, आज की क्लास शुरू करते हैं। और आज की क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है, वीडियो को लाइक करना है। आपके लाइक, आपके कमेंट्स, आपका सब्सक्राइब ही हमारा मोटिवेशन है। उसके बाद दोस्तों, यदि आप किसी भी प्रकार की बुक्स या नोट्स चाहते हो लेना, बुक्स हो गया, नोट्स हो गया, DSSSB के librarian के फर्स्ट पेपर हो गया, सेकंड पेपर हो गया, ठीक है, तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है 7597500075। इस पे आप अपना ऑर्डर बुक करवा सकते हैं। आपके होम डिलीवरी आपके घर पर बुक्स भेज दी जाएंगी। ठीक है, तो बिल्कुल चैप्टर वाइज बिल्कुल आपको सिस्टमेटिक बुक्स अवेलेबल हैं और आप इसका लाभ उठा सकते हैं। तो फर्स्ट पेपर की ऑनलाइन तैयारी भी हम करवा रहे हैं। हमारी वेबसाइट जो है वो है www.testmafia.in। ठीक है, इस पे आप अपना रजिस्टर करके किसी भी प्रकार की टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं। तो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेचुरल साइंस जो है प्राकृतिक विज्ञान किस विषय निर्माण विधि का उदाहरण है? Natural science are examples of which subjects creation method.
तो आपका आंसर क्या होगा? फ्यूजन, डिस्टिलेशन, क्लस्टरिंग या एग्लोमेरेशन। तो इसका आंसर आएगा एग, एग्लोमेरेशन, संचय बोलते हैं जिसे, संचय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन is CCF. सबसे पहले तो आपको सीसीएफ का फुल फॉर्म ध्यान होना चाहिए। सीसीएफ का प्रथम संस्करण जो था एडिशन, मतलब सीसीएफ के जितने भी एडिशन है वो आपको बहुत अच्छे से पता होने चाहिए। किस वर्ष प्रकाशित हुए, क्या क्या इनमें होता है, सीसीएफ का क्या काम है, किस काम आता है, सब आपको नॉलेज में होना चाहिए। ठीक है, तो इसका आंसर जो आएगा वो आएगा 1984 is the right answer. Next question क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमें कहता है जो श्रृंखला प्रक्रिया होती है, श्रृंखला प्रक्रिया जो होती है, श्रृंखला प्रक्रिया चैन प्रोसीजर में दशा संबंध प्रतीक फेज रिलेशन सिंबल का प्रतिनिधित्व करने वाली कड़ी जो लिंक होती है उसे कहा क्या कहा जाता है, उसे क्या? What are the links representing the phase relation symbol in the chain procedure. हाँ जी, कौन बताएगा इसका आंसर फटाफट से? तो इसे बोलते हैं फॉल्स लिंक। इसे क्या बोलते हैं? फॉल्स लिंक बोला जाता है, इसे मिथ्या कड़ी बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीबीसी में, डीपीसी में लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के लिए मेन क्लास मुख्य वर्ग क्या है? डीडीसी में लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के लिए मेन क्लास या मुख्य वर्ग क्या है? हाँ जी, सौ, जीरो दस, जीरो बीस, जीरो सत्तर। What is the main class in library and information science in DDC? तो कमेंट करते रहिएगा डीडीसी की फुल फॉर्म क्या होती है, है ना, डीडीसी कब शुरू हुआ, है ना, तो ये सारी चीज़ें जो हैं आप कमेंट में बताते रहा करो, जिससे आपकी रिवीजन जो है बहुत अच्छे लेवल पर हो जाएगी। तो इसका जो फाइनल आंसर लगा के आओगे वो लगा के आओगे zero two zero twenty. UDC में जो टाइम, समय के लिए कौन सा सिंबल चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यदि आप को इस टाइप के MCQ क्वेश्चंस चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो हमारे वेबसाइट जो है टेस्ट माफिया डॉट इन, इसको आप रजिस्टर करके पीडीएफ एंड नोट्स के ऑप्शन में जाके, पीडीएफ एंड नोट्स के ऑप्शन में जाके, ठीक है, पीडीएफ एंड नोट्स के ऑप्शन में जाके आप इसे परचेज कर सकते हैं। ठीक है, और कूपन कोड जरूर यूज कर लीजिएगा। कूपन कोड है test, T E S T, coupon code है टेस्ट, जरूर आप ले सकते हैं। इस प्रकार के जितने भी MCQ हैं, 1000 प्लस MCQ हमारे पास हैं, 1500 के करीब हैं I think, ठीक है, तो वो आप ले सकते हैं पीडीएफ एंड नोट्स जो है। बाकी आप अपनी बुक घर पे भी ऑर्डर करवा सकते हैं, तो आपको व्हाट्सएप का नंबर जारी किया हुआ है। और यदि मैं आपको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में जाओगे, यदि आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे नीचे तो आपको हमारे टेलीग्राम का चैनल भी मिल जाएगा, ठीक है, और प्लेलिस्ट से आप बहुत कुछ और भी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि which symbol is used for time in UDC. UDC में टाइम के लिए कौन सा सिंबल चिन्ह का प्रयोग जो है वो किया जाता है? तो आपने लगाना है इन्वर्टेड कोमा का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेमिन, सेमिनल मैनिमोनिक्स मौलिक स्मृति सहायक किस वर्गीकरण पद्धति के अंतर्गत आता है? Seminal mnemonics comes under which classification? CC, DDC, UDC, LCC. तो आपको आंसर लगा के आना है जो सेमिनल मैनेमोनिक्स है वो सीसी के अंडर आता है, सीसी के अंडर आता है। नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन सोसाइटी ऑफ इंडिया की शुरुआत कब की गई? CSI, CSI classification society of India CSI की शुरुआत कब की गई? तो 1983 में। अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक क्वेश्चन पूछा था जिसका आंसर था 1984। वो क्या क्वेश्चन था? यही आपकी तैयारी है, ध्यान रखना। यदि आप की हुई बातों को याद रख पा रहे हैं और आपको डाटा याद है तो यही आपकी तैयारी है। यदि आपको पता चल रहा है कि 1984 अभी हमने किया था और उसका आंसर क्या होने वाला है, है ना, कमेंट जरूर करते रहें वीडियोस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें कह रहा है नोटेशन या अंकन एक संक्षिप्त, सरल, लचीला और स्मृति सहायक होना चाहिए, किसने कहा था? Who said the notation जो है should be a sacrament, simple, flexible and mnemonic होना चाहिए, ये किसने कहा था? हाँ जी, कौन बताएगा इसका आंसर? तो इसका आंसर आपको लगा के आना है W C B shares. W C B shares जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें जी, एक सूची किस रूप में उल्लेखित होती है? A catalogue is referred as, एक सूची किस रूप में उल्लेखित होती है? टेक्निक, टूल, मेथड, प्रोसेस। तो आपको आंसर लगा के आना है टूल। जो एक सूची है, एक कैटलॉग है, है ना, वह एक साधन के रूप में उल्लेखित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty four, thirty four number question क्या कहता है? फोनिक्स शेड्यूल जो है, फोनिक्स शेड्यूल किस वर्गीकरण पद्धति में प्रयोग होता है? In which classification system is phonics schedule used? तो इसका आंसर क्या लगाओगे? डीडीसी, एससी, यूडीसी या एलसीसी। क्या इन चारों के बारे में आपको पता है? डीडीसी क्या होता है, किस काम आता है, एससी क्या होता है, यूडीसी क्या होता है, एलसीसी क्या होता है? यदि एक एक चीज आपके क्लियर है तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं पाएगा, ठीक है। DDC is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन, यूडीसी में डबल कोलन का प्रयोग, अभी मैंने आपको टाइम का पूछा था, टाइम का यदि याद हो तो, याद हो तो टाइम का पूछा था, है ना। अब आपके पास आ गया डब, डल, डबल कोलन, डबल कोलन आ गया, double colon, this type, this is single colon, double colon. Double colon का यूज यूडीसी में स्पेस के लिए, फॉर्म के लिए, टाइम के लिए या ऑर्डर फिक्सिंग करने के लिए किया जाता है। तो आओगे कि ऑर्डर फिक्सिंग करने के लिए किया जाता है। थोड़ी देर पहले टाइम के लिए किया था, मतलब जितने भी सिंबल हैं आपको रटे हुए होने चाहिए। देखो MCQ क्वेश्चन में आपको टाइप्स मिल जाएंगे कि इस टाइप का क्वेश्चन जो है बन जाता है, और आपके पास थ्योरी बुक है, नहीं है तो आप हमसे मंगवा लीजिए। उससे क्या होगा कि चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आपको, है ना, कि इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, इस ग्रुप में से मुझे ये ये क्वेश्चन पढ़ने हैं। सीसी में एलईडी का फुल फॉर्म क्या है? What is the full form of LED in CC, है ना। पंजाब लाइब्रेरियन की जो वैकेंसी आई थी, जो हमने MCQ करवाए हैं, हमारी वीडियोस पे आप बेशक कमेंट देख लीजिए, हमारे व्हाट्सएप पे बेशक आप कमेंट देख लीजिए, हमारे टेलीग्राम पे आप देख लीजिए। तो बच्चों ने हमें ये कहा कि सर हूबहू ऑप्शन भी चेंज नहीं हुए, ऐसे क्वेश्चन जो आपने करवाए, बेशक आप क्वेश्चन को उठा लीजिए या हमारे नोट्स उठा लीजिए, ठीक है, और पेपर के साथ मैच कर लीजिए, खुद मैच कर लीजिए, हम नहीं बोलेंगे। आप हमारे नोट्स मंगवा के OBJECTIVE TYPE QUESTIONS की जो हमारे 3000 हमने दिए थे उससे साथ मैच करिए, बिल्कुल हूबहू क्वेश्चन और ऑप्शन भी चेंज नहीं हुए, ठीक है। तो सीसी में एलईडी का फुल फॉर्म क्या है? सीसी में एलईडी का full form latest effective decade, latest effective decade, latest effective decade, A is the right answer. Next question क्या कहता है, जो पुस्तक संख्या है, बुक नंबर है, बुक नंबर में तत्व सी कॉपी नंबर का योजक चिन्ह कौन सा है? What is the adder sign, adder sign बताना है of copy number, copy number का एडर साइन बताना है। Element C in book number, comma, semicolon, dot या डैश। तो आपको आंसर लगा के आना है सेमीकोलन। क्या आंसर लगा के आना है? Semicolon. Libraries of the future, very nice question, most most important question, most most important. Libraries of the future नामक पुस्तक किसने लिखी थी? Libraries of the future, libraries of the future C R Licklider, C R Licklider ने लिखी थी। ध्यान रखना, libraries of the future book जो है, लाइब्रेरीज ऑफ the future, ठीक है, उसकी बुक जो लिखी थी वो लिखी थी सी आर लिकलीडर ने लिखी थी।
Question number forty, how many tables in latest edition of DDC? How many tables, how many tables in latest edition of DDC? DDC के लेटेस्ट एडिशन नवीनतम संस्करण में कितनी सारणी है? डीडीसी के लेटेस्ट एडिशन नवीनतम संस्करण में कितनी सारणी है? चार, पाँच, छः या सात? चार, पाँच, छः या सात। फोर्टी नंबर क्वेश्चन में यदि आप आंसर लगाओगे फोर्टी नंबर का तो आपको लगा के आना पड़ेगा सिक्स एंट्रीज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूडीसी में किस मेन क्लास मुख्य वर्ग को खाली या वैकेंट रखा जाता है? यूडीसी में कौन सी ऐसी क्लास है जिसे वैकेंट रखा जाता है, या which main class is kept vacant in UDC? Zero one nine four, zero one nine four, तो आंसर आ जाएगा क्लास फोर। क्लास फोर को क्या रखा जाता है? वैकेंट रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखना है इस क्वेश्चन को। हमें हमें कह रहा है जो स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस एंड मिस्टिसिज्म है, आध्यात्मिक अनुभव और रहस्यवाद के लिए सीसी में किस सिंबल का, देखो मैं फिर कह रहा हूँ सिंबल सारे याद कर लेना ढंग से, सिंबल में से एक क्वेश्चन आने के पूरे पूरे चांस हैं, ठीक है। एम जेड ए फोर, ट्रायंगल या सिग्मा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ट्रायंगल जो है वो बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, वैदिक पद्धति में ज्ञान को कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? वैदिक पद्धति में ज्ञान को कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? वैदिक में कितनी श्रेणियों में बांटा गया? टू, फोर, फाइव या सिक्स। तो आपका आंसर लगा के आना है कि इसका आंसर क्या आएगा, चार श्रेणियों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान जगत के चित्रण के सिद्धांतों की सर्वप्रथम पहचान किसने की थी? Principle for mapping the universe of knowledge, ज्ञान जगत के चित्रण के सिद्धांतों की सर्वप्रथम पहचान किसने की थी? Who is first recognise principle for mapping the universe of knowledge? तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? डी डब्ल्यू लैंग्रीज ने, डी डब्ल्यू लैंग्रीज ने। देखो आपको हाईलाइट्स बना के रखने चाहिए। हाईलाइट्स कैसे बना के रखोगे? जो सारी डेट्स हैं वो सारे एक पेज पे लिख लो, डेट्स सारी एक पेज पे लिख लो, जो जितने भी है ना खोज करता है या सिद्धांत वाले जितने भी अपने वैज्ञानिक हैं इनके नाम एक तरफ लिख लो, ठीक है, सिंबल्स के नाम एक तरफ लिख लो, मतलब कैटेगरी वाइज इन्हें डिसाइड साइड करके एक एक पेज बना लो सबका, जिससे क्या है कि सारी जो है अपने पास डाटाबेस तैयार हो जाएगा और इसको पढ़ना बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा, ढूंढना बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है प्री नेटल कैटालॉगिंग क्या है? What is pre natal cataloguing? Pre natal pre natal cataloguing is related with, हाँ जी, centralise cooperative, cooperative cataloguing, cooperative storage, inter library loan. तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? आपका आंसर होना चाहिए सेंट्रलाइज्ड कैटालॉगिंग, केंद्रीय सूचीकरण। प्री नेटल कैटालॉगिंग जो होगी वो क्या होगा? केंद्रीय सूचीकरण होगा या सेंट्रलाइज्ड कैटालॉगिंग होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि डीडीसी में लिटरेचर जो साहित्य है, पोइट्री है, प्लेयर्स हैं, स्टोरीज हैं, जोक्स हैं, किस मुख्य वर्ग मेन क्लास के अंतर्गत आते हैं? What category does literature, poem, players, stories, jokes come under in DDC? किस वर्ग के अंदर आते हैं? 600, 700, 800 या 900? तो आपको आंसर क्या लगा के आना है? 800 से 899। तो आज मैंने एक क्वेश्चन करवाया था जिसमें हमने आंसर लगाया था 1800 से 1899, ठीक है। 25 नंबर क्वेश्चन हमने किया था जिसमें हमने आंसर लगाया था 1800 से 1899। तो I hope आपको याद होगा, तो कमेंट करके जरूर बताना कि वो क्वेश्चन क्या था, ठीक है। यू यूडीसी में पी नोट्स का प्रयोग किया जाता है। How to use P notes in UDC? Addition के लिए, रिवीजन के लिए, रिडक्शन के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो रिवीजन के लिए पी नोट्स का प्रयोग जो है, पी नोट्स का प्रयोग रिवीजन के लिए किया जाता है। फिर कहता है सीसी में, सीसी में स्पेशल विशेषता का प्रयोग किस विधि में किया जाता है? By which method use of special in CC? Subject device का, अल्फाबेटिकल डिवाइस का, जियोग्राफिकल डिवाइस का, क्रोनोलॉजिकल डिवाइस का। ठीक है, तो आपका आंसर आएगा अल्फाबेटिकल डिवाइस का। अल्फाबेटिकल डिवाइस का जो है वर्णक्रम विधि जिसे बोलते हैं, सीसी में स्पेशल, ठीक है, स्पेशल का प्रयोग किया जाता है इस विधि में। किस वर्गीकरण पद्धति में मुख्य वर्गों या मेन क्लास का जो क्रम है वैज्ञानिक आरोहण, साइंटिफिक प्रोग्रेशन पर आधारित होता है? ऐसी कौन सी क्लासिफिकेशन है जिसमें मुख्य वर्गों का जो क्रम होता है वो वैज्ञानिक आरोहण, साइंटिफिक प्रोग्रेशन पर आधारित होता है? In which classification method is the order of class based on scientific progress? हाँ जी, फटाफट बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर आपको लगा के आना है सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन। ठीक है, तो लास्ट क्वेश्चन हमारे सामने है। तो लास्ट क्वेश्चन करवाने से पहले मैं आपको बता दूं कि कोई भी बच्चा यदि किसी भी प्रकार की अपनी लाइब्रेरियन की बुक्स मंगाना चाह रहा है तो आप हमें व्हाट्सएप करें, अपना ऑर्डर बुक करें, अपना एड्रेस हमें भेजें, तो हम आपकी बुक जो है आपके होम एड्रेस पर भेज देंगे। ठीक है, इस प्रकार के जितने भी OBJECTIVE TYPE QUESTIONS हैं वो भी हमारे पास पेड भी हैं पड़े। हमारी वेबसाइट आपको बताई दी गई है W W W dot test mafia dot in. Description में ऐप का लिंक भी मिल जाएगा आपको, और डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक भी मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, आप जुड़ सकते हैं। तो ये क्वेश्चन 50 लास्ट है, तो ये आपका होमवर्क होगा। ठीक है, यदि आपको आता है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो इस क्वेश्चन की खोज करें और इसका आंसर निकालने की कोशिश करें। ठीक है दोस्तों, बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।